नीड, नीड क्या होती है corporate governance की? देखो नीड इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्यों इंपॉर्टेंट है पढ़ते हैं पहले। ग्रोइंग नंबर ऑफ स्कैम्स, देखो क्या है ना, ये हम पढ़ेंगे आगे। बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं, जैसे सत्यम फ्रॉड हुआ, एनरॉन फ्रॉड हुआ। एनरॉन फ्रॉड इस चैप्टर में दे रखा है, लेकिन उसे हम बाद वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, जहाँ पे सारे फ्रॉड इकट्ठे पढ़ने ना हमें, वहाँ पढ़ेंगे हम। यहाँ पे हम दोनों फ्रॉड नहीं पढ़ने वाले, यहाँ पे सिर्फ रेफरेंस दे रखा है कि हाँ भाई जैसे एक दो फ्रॉड ऐसे हुए थे, उस वजह से corporate governance की नीड पड़ी। ठीक है, बहुत से स्कैम्स हो रहे थे, इसलिए corporate governance लाने की नीड पड़ी। जब कभी मर्जर होता है, मर्जर वगैरह होता है, तो उस टाइम पे एक कंपनी दूसरी कंपनी के बारे में सारी नॉलेज रखती है ना कि इसका corporate governance सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इसने सारे काम सही करे नहीं करे, सेबी के अकॉर्डिंग इसने सारे काम करे हैं कि नहीं करे। ऑडिट रिपोर्ट में हम देख लेंगे कि इसने जिसकी ऑडिट रिपोर्ट है उसमें लास्ट टाइम जो ऑडिट किया था ऑडिटर ने, वो सब कुछ उसने सही चीज़ बताई है, उसने कोई क्वालिफिकेशंस तो नहीं दी, यानी एक दो पॉइंट ऐसा तो नहीं लिख दे जो कि कंपनी में नहीं चल रहे सही। ठीक है, और जो भी अलग अलग एक्ट अलग अलग रूल्स अप्लाई होते हैं corporate governance के अंदर, वो भी हम पढ़ेंगे अभी। <coughs> ठीक है, जैसे एक तो हम उसी में पढ़ेंगे एजेंसी में, एजेंसी कह रहा हूँ मॉडल्स में, मॉडल्स में जो मैं नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा। ठीक है, यानी आपकी कंपनी कहने का मतलब सही से चलेंगी तो मतलब ये सब चीज़ें नहीं हो रही थी पहले, या फिर इन चीज़ों में गलतियां हो रही थी, इसलिए corporate governance की ज़रूरत पड़ी। अगर मान लो धोखेधड़ी नहीं चल रहा होता तो corporate governance आता ही नहीं। स्कैम आ गया ना, तो इसलिए corporate governance लाना पड़ा कि इस चीज़ को ऐसे करना है, इस चीज़ को ऐसे करना है। ठीक है, third point, comply with SEBI requirement, कहने की जरूरत ही नहीं है, लिस्टेड कंपनी पे होती है and on listed companies. Company rule regulation पता नहीं 49 है, और बहुत सारे पॉइंट ऐसे हैं जो कि सेबी रेगुलेशन में लिखे हुए हैं कि अगर ऐसा नहीं करा तो आपको ये पेनल्टी लगेगी, ऐसा नहीं करा तो ये लगेगी, इन्वेस्टर का पैसा नहीं मर जाए या धोखाधड़ी ना हो जाए, उसके पास शेयर होल्डर को नुकसान ना हो जाए, वो ध्यान में रखते हुए सेबी ने बहुत सारे रूल्स निकाले हुए हैं जो हमारे कोर्स का पार्ट नहीं है, बस ये लिखा है कि सेबी ने ये चीज़ें बता रखी हैं। ठीक है, तो सेबी की रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाए इसके लिए भी corporate governance की जरूरत पड़ती है। Need of social responsibility, social corporate responsibility भी आप यहाँ समझ सकते हो, social corporate responsibility, CSR होता है ना वैसे वो, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
ठीक है, अब ये भी एक बड़ा पॉइंट है, यानी सोसाइटी के प्रति आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, वो भी लोग फॉलो नहीं कर रहे थे। एक छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ, नहीं तो आप कहोगे सर ये पॉइंट आपने बताया नहीं। सीएसआर समझते हो? सीएसआर के जैसे जब कंपनी ना बहुत बड़ी बन जाती है, जब उसका टर्नओवर हज़ार करोड़ से ऊपर पहुंच जाता है या फिर उसके कैपिटल 500 करोड़ से ऊपर पहुंच जाती है, दो तीन कंडीशन है। अगर इतनी बड़ी कंपनी बन गई तो उसको अपने प्रॉफिट का दो परसेंट सोसाइटी में खर्च करना होता है। बहुत से बच्चों को नहीं पता होगा, मैं बता रहा हूँ। सोसाइटी में मतलब आ, किसी अच्छे काम के लिए, मान लो गरीबों की मदद कर दी आपने, कुछ लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे दिया, कोई और एनजीओ वाला जो काम होते हैं ना उनमें आपने डोनेट कर दिया, किसी एनजीओ को ही पैसा दे दिया, ठीक है, कुछ अच्छे काम कर दिया, सोसाइटी के लिए कुछ काम कर दिया आपने, तो वो सारी चीज़ें आती हैं कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी में। और corporate governance सही से बना रहेगा, यानी जो कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है कि दो परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट का आपको खर्च करना है, जब आप एक बड़ी कंपनी बन जाएंगी, आपकी जिम्मेदारी आती है कि आप सोसाइटी पे भी ध्यान दो, तो आपको दो परसेंट खर्च करना है। तो यानी एक तरह से ये चीज़ एक तरह से कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, corporate governance का एक पॉइंट बोल दिया इन्होंने कि इतनी बड़ी अगर आप कंपनी बन जाओ तो आपको क्या करना है, आपको ये चीज़ करनी है। तो अगर गवर्नेंस सही से चलेगा तो आप पैसा भी खर्च करोगे, ठीक है। इसी चीज़ को बस एक्सप्लेन कर रखा है, ये आप पढ़ सकते हो या फिर मैं रीड करवा देता हूँ जल्दी से। मिसयूज एंड इन, पहले था ग्रोइंग नंबर ऑफ स्कैम, यानी मिसयूज इतने ज़्यादा हो रहे थे, misappropriation of public money, share holder पैसा लगाता है ना कंपनी में, कि इतनी चीज़ें हो रही थी स्टॉक मार्केट में, गलतियाँ हो रही थी, फ्रॉड कर रही थी कंपनियाँ, बहुत सारे स्कैम आपने सुने ही हैं। माल्या सुना है ना आपने, किंगफिशर कितने पैसे लेके भाग गया, एक वो था वो कौन सा मोदी था, नीरव मोदी, वो पैसे लेके भाग गया नौ सौ करोड़, कोई ग्यारह सौ करोड़, कोई दो हज़ार करोड़। ये जो स्कैम्स आप पढ़ रहे हो ना, इन सब की वजह से आपको corporate governance की नीड पड़ी। दूसरा, मर्जर वगैरह करना पड़ गया, ठीक है। ये सारे छोटे पॉइंट है, ये आप रीड कर लोगे आपको समझ में आ जाएगा, बस आपको रीड जरूर करना है क्योंकि चीज़ें मैंने समझा दी हैं, हेडिंग भी आपको याद हो जाएंगे, लेकिन अंदर का जब तक आप रीड नहीं करोगे तब तक दोस्त दिक्कत हो सकती है। वैसे इस वाले टॉपिक में जो भी हमने दो पढ़े हैं, यहाँ पे आपको हेडिंग हेडिंग भी आप कर लोगे याद तो आप पेपर में लिख सकते हो क्योंकि पॉइंट ईजी हैं। बट जैसा कि मैं स्टार्टिंग से बोलता आया हूँ कि आपको एक बार ना रीड करना ही करना है घर पे, ये मत कहना कि सर रीड नहीं किया, रीड करके नहीं आया। ऑल्दो मैं नेक्स्ट क्लास में आप देख ही रहे होगे कि मैं जल्दी से पाँच दस मिनट में या फिर पंद्रह मिनट लेकर सारा पीछे का रिवाइज करा देता हूँ, बट आपको रीड करना इतना ज़रूरी है ना कि आप कल को क्या कहोगे पेपर से आने के बाद, सर हम ना लिख नहीं पाए, क्योंकि टॉपिक जो है ना हमारा, ये जो सब्जेक्ट है पूरा का पूरा, ये है बहुत ईजी, समझने में बहुत ईजी है, लेकिन जब आपको मैं बोल दूंगा ना कि एक बार बेटा इसका ना मीनिंग लिख के दिखाइए जरा, आपको मतलब तो उसका पता होगा, लेकिन बोलूँगा उसके लिख के दिखा इसको, एक पेज में या फिर आधे पेज में, पौने पेज में इसको लिख के दिखा, एक्सप्लेन कर इसका मीनिंग, वहाँ आप फंस जाओगे। फिर आप बोलोगे सर आपने तो कराया नहीं था। तो जब तक आप ये रीड नहीं करोगे तब तक आप नहीं लिख पाओगे, ध्यान रखना। और अगर आपने सात नंबर के क्वेश्चन में एक पेज लिख दिया, आपको नंबर नहीं मिलेंगे, पहले बता रहा हूँ मैं। ये एग्जाम की छोटी छोटी ट्रिक भी मैं एक दिन लाइव आके, जिस भी दिन लाइव आऊँगा उस दिन मैं करूँगा इस चीज़ को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है role of auditor of corporate governance. तो इस चैप्टर में आपका जो क्वेश्चन आएगा आ सकता है, या तो वो स्कोप का आएगा डेफिनेशन के साथ, या फिर नीड का आ सकता है, या फिर आपका ये रोल आ सकता है। टॉपिक का नाम ही, इस चैप्टर का नाम ही क्या है, role of corporate governance, role of auditor in corporate governance. Du वाले लोगों आप देखना, जो चैप्टर थ्री है, जो du की बुक से पढ़ रहे हैं, चैप्टर थ्री, ये चैप्टर थ्री ही है आपके बुक के हिसाब से, ठीक है। और इसी टॉपिक में आपके इसी चैप्टर में ये सारी चीज़ें जो हम हमने आज पढ़ी हैं, ये सब इसी में आ गई यहाँ से। तो अगर role of auditor in corporate governance भी आ जाए तब भी आपको क्या करना है, एक बार ये पूरी corporate governance का मीनिंग लिखना है एंड then ये रोल लिखने हैं। अब मैं कह रहा हूँ ना, आज क्लास में बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए दोस्त, बहुत कुछ है। अब जिनको हमने ये बुक लगवाई है, जो बुक हमने सजेशन करी, सजेस्ट किया था, उसमें जो रोल ऑफ auditor दे रखा है वो नहीं लिखने हैं। हाँ थोड़ा शॉकिंग है, मैं क्या करूं, किसी बुक में सही से नहीं दे रखा दोस्त, मैं क्या कर सकता हूँ बताओ। यहाँ पे मैं समझाने वाला आप, आपके लिए बैठा हूँ कि आपको क्या लिखना है, कहाँ पे क्या समझना है, लेकिन अगर नहीं दे रखा है या गलत दे रखा है तो मैं क्या करूँ। उसमें पता क्या दे रखा है आपके बुक में, उसमें दे रखा है एज पर सेक्शन one forty three two और सेक्शन 143 सब सेक्शन 3, इनके पॉइंट दे रखे हैं कि auditor करता क्या है, अपनी रिपोर्टिंग में क्या क्या करता है, या फिर कंपनी से क्या क्या इंक्वायरी करता है, क्या पूछताछ करता है वो लिखा है, <coughs> और क्या क्या रिपोर्ट करना है उसको, अपनी रिपोर्ट में क्या क्या लिखना है वो लिखा है इन दोनों सेक्शन में। <coughs> तो आपके बुक में ना इन दो सेक्शनों का पॉइंट डाल दिए हैं। कहाँ पे डाल दिए हैं, role of auditor in corporate governance के अंदर, ठीक है। बहुत स्पेसिफिक पॉइंट डाल दिए हैं, बहुत हाई लेवल का पॉइंट डाल दिया, सीए वाले पॉइंट डाल दिए हैं, जबकि वो नहीं करना आपको। आपको ये वाले पॉइंट लिखने हैं अपने पेपर में जब भी role of auditor in corporate governance आएगा। अगेन ये इंपॉर्टेंट है, मैं दो मार्क, दो, दो स्टार मार्क दे रहा हूँ उसको, ठीक है। ध्यान रखना आपको ये लिखना है, और ये उससे ज़्यादा आसान है। इन सेक्शन में जो पॉइंट दे रखे हैं ना उनसे ज़्यादा आसान ये चीज़ें हैं, ठीक है। और ये देखो आपको याद रह जाएंगे, बहुत ईजी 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 पॉइंट है।
जो भी आपके प्रिंसिपल थे, एडवांटेजेस थे, वही तो हो जाएंगे ना। अगर auditor अपना काम ढंग से करेगा, auditor क्या करेगा, बैलेंस शीट और पी एंड एल वगैरह को तो चेक करेगा ही करेगा, बाकी उनके प्रोसेसेस वगैरह भी उसको चेक करने चाहिए, ठीक है। auditor का काम क्या हमने पढ़ा था, ओपिनियन देना होता है। ओपिनियन वो किस पर देता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर देता है ओपिनियन कि हाँ भाई सारा बुक सही बनी हुई है, ऐसा पी एंड एल सही बना हुआ है। लेकिन दोस्तों उसका काम ये भी है कि सारी चीज़ सुचारू रूप से चल तो रही है ना, ठीक है, कोई गलती तो नहीं कर रहा, मैनेजमेंट तो गलती नहीं कर रहा, खुद खुद मैनेजर तो फ्रॉड नहीं कर रहा जिसका काम है कंपनी चलाना, ठीक है। तो वो चीज़ें भी वो रिपोर्ट करता है, अपनी रिपोर्ट में भी लिखता है हाँ कि इसने इस इसमें मुझे ये वाला स्कैम लग रहा है, ये गड़बड़ लग रही है। auditor अपना काम ढंग से करता है तभी तो इतने बड़े बड़े स्कैम पकड़े जाते हैं। जब auditor की रिपोर्ट आती है बाद में, छानबीन होती है, फिर गवर्नमेंट इन्वेस्टिगेशन कराती है, तभी तो चीज़ें बाहर निकलती हैं। तो अगर auditor ढंग से काम करेगा, सारी चीज़ें ढंग से रिपोर्ट करेगा, तो आपको ऑटोमेटिकली corporate governance को मेंटेन करने में फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो कैसे हो सकता है auditor, कैसे कर सकता है corporate governance में उसका फ़ायदा कैसे दिला सकता है कि कंपनी सही से काम करे? अकाउंटेबिलिटी, auditor क्या देखेगा कि हाँ ये काम इस बंदे का है, सेल्स का काम इस बंदे का है, इस डायरेक्टर का काम यह है कि एडवर्टीजमेंट संभालना, ये डायरेक्टर कर, कर रहा है कि नहीं कर रहा। एडवर्टीजमेंट के पैसे लगने थे पाँच लाख, लेकिन ये डायरेक्टर तो अपने चाचा के लड़के से करवा रहा है, पाँच लाख की जगह उसको दस लाख दे रहा है, ठीक है। हायर करना, सलमान खान को हायर कर लिया दो करोड़ में ऐड करवाने के लिए, इसने क्या करा, दो करोड़ किसी और छोटे एक्टर को दे दिए, दिखा दिया अपने बुक्स में, और उससे पैसा खुद ही खा गया। पॉइंट is कि अकाउंटेबिलिटी auditor अगर ढंग से देख लेगा कि कौन किस चीज़ के लिए ढंग से जिम्मेदार है, तो ऑटोमेटिकली कंपनी का गवर्नेंस अच्छा होगा, ठीक है। Second point, represent interest of share holder. जो auditor होता है वो सारी चीज़ें देखो, ये बहुत ईजी पॉइंट है, हर चीज़ हम शेयर होल्डर को तो करते हैं, ओपिनियन जो देते हैं उसका बेनिफिट शेयर होल्डर को तो होता है, जो कंपनी के मालिक होते हैं उनको पता चलता है ना चीज़ें कि हाँ भाई कंपनी में सब कुछ सही चल रहा है, कोई फ्रॉड नहीं चल रहा, बुक सही से बनी है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही से बने है, डेटर से कितना पैसा आया नहीं आया, नहीं आया तो क्यों नहीं आया, वो सारी चीज़ें auditor तो चेक करता है। तो उससे कहीं ना कहीं जो इंटरेस्ट ऑफ शेयर होल्डर है वो तो मेंटेन रहता ही है ना। शेयर होल्डर का इंटरेस्ट क्या होता है दोस्त, कंपनी में प्रॉफिट आए और उसका ग्रोथ मैक्सिमाइज हो, ठीक है।
देखो इसमें लिखा भी हुआ है, उसका जॉब क्या है कि फाइनेंशियल सही से फाइनेंशियल रिपोर्ट से सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। और क्या कि जो बोर्ड है वो रिसीव कर रहा है एक्यूरेट एंड रिलायबल इंफॉर्मेशन, वो ये इंश्योर कर लेगा कि सब कुछ टाइम पे चल रहा है, सब कुछ <laughs> समय पे काम हो रहा है, सारे फाइनेंशियल सही हैं। <coughs> तीसरा <laughs> क्राइसिस मैनेजमेंट। क्राइसिस मैनेजमेंट में क्या है, क्राइसिस तो वर्ड ही आपको समझ में आ रहा होगा ना, क्राइसिस होते हैं, कंपनी एकदम डूबने वाली है, एकदम क्राइसिस के सिचुएशन में आ गई है, कस्टमर नहीं मिल रहे हैं, कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में आ गया है जिसकी वजह से कंपनी नहीं चल पा रही, कंपनी क्राइसिस में है। तो क्या कंपनी ने <laughs> ऐसे स्टेप्स पहले से सोच के रखे हैं कि कंपनी अगर डूब जाएगी कल को तो वो क्या कर सकती है? क्या वो अपने एसेट बेच के लोगों का पैसा चुका सकती है? कंपनी मान लो डूबने वाली होती है तो क्या उसके पास फैक्ट्री है, ऑफिस है, कोई मशीनरी है, एसेट है, डेटर हैं, क्या इतना पैसा है कि कंपनी सबको जितनों ने जिन्होंने जितना पैसा लगाया था उनका वो पैसा वो चुका सके? ठीक है, तो क्राइसिस के टाइम पे अगर वो मैनेज कर पा रही है अपने आप को कि नहीं, ठीक है। तो जब auditor अपने ऑडिट ढंग से करेगा तो ये चीज़ भी तो लिखेगा। उसके ऑडिट में एक क्लॉज होता है गोइंग कंसर्न का, एस ए पाँच सौ सत्तर, एस ए पाँच सौ सत्तर में लिखा हुआ है। ये मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ बीच बीच में, ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर पाओ। वो गोइंग कंसर्न के लिए होता है। सर गोइंग कंसर्न के लिए क्यों होता है? गोइंग कंसर्न तो समझते होंगे सारे, आपने बचपन में पढ़ा होगा इलेवेंथ में कि कंपनी गोइंग कंसर्न है या नहीं है। मतलब सर जिनको नहीं पता या भूल गए हैं सुन लो, गोइंग कंसर्न इज कि कंपनी आगे चल सकती है कि नहीं चल सकती, कंपनी डूबने तो नहीं वाली, कंपनी के ऊपर तो बात नहीं आ गई, यानी वो गोइंग कंसर्न सही है या उसका नहीं है। तो इस एसे के अकॉर्डिंग भी या वैसे भी auditor जब चेक करता है सारी बुक तो उसे पता होता है कि यार अब तो कंपनी डूबने वाली है, तो वो चीज़ें लिखता है अपनी रिपोर्ट में। auditor रिपोर्ट में चीज़ें बताता है कि as per section S A five five hundred seventy this this this, इसमें ये ये इशू चल रहे हैं, कंपनी की मेन मशीनरी ही ख़राब हो गई है, कंपनी के इन्वेस्टर ने अपना पैसा निकाल लिया है कंपनी से, ठीक है, कंपनी के पार्टनर में लड़ाई हो गई है, तो वो अपना चाहता है, वो अपना चाहता है, और इसलिए कंपनी चली नहीं पा रही। कोई भी रीज़न अगर है तो उसके हिसाब से कंपनी का गोइंग कंसर्न ख़राब हो रहा है, ख़राब हो रहा है तो कंपनी पे क्राइसिस आ रहे हैं, कुछ भी हो सकता है कंपनी बंद होने का रीज़न। तो क्या वो क्राइसिस मैनेज करने के लिए कंपनी रेडी है या नहीं, ये ऑडिट रिपोर्ट से आपको पता चल जाएगा। अगला है risk assessment and mitigation planning.
रिस्क को एसेस करना कि रिस्क क्या क्या है कंपनी में और उनको मिटिगेट करना। मिटिगेट करना मतलब सही करना, ठीक है, रिपेयर करना, अमेंड, क्या बोलते हैं, मेंड करना, एम ई एन डी, मतलब मिटिगेट करना कि रिस्क असेसमेंट सही से किया है auditor ने। रिस्क असेसमेंट के भी एसेज हैं, देखो बीच बीच में मैं एसे का एग्जांपल दे रहा हूँ, पता नहीं क्यों दे रहा हूँ, वैसे मुझे देने नहीं चाहिए। एसे तीन सौ दस, तीन सौ तीन, नहीं तीन सौ दस, तीन सौ एक लिख दिया मैंने यार, तीन सौ दस, तीन सौ बीस, तीन सौ तीस, क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चे बड़ी बुक से पढ़ें या किसी और बुक से पढ़ लें जिसमें बहुत ज़्यादा रखा है, तो उनको ये रेफरेंस मिले। auditor का काम क्या है, साथ में रिस्क भी असेस करता है वो कि कुछ कंपनी में कोई रिस्क की चीज़ें तो नहीं हो रही। कंपनी <coughs> के पास पैसा तो था लेकिन उन्होंने एक्स्ट्रा पैसा मार्केट से उठा लिया ज़बरदस्ती, ज़रूरी ही नहीं है उठाना, रिस्क आ गया ना कंपनी में, पैसा की जरूरत ही नहीं है। अब तुझे उन इन्वेस्टर को पैसा भी देना पड़ेगा और उनको हो सकता है कि उन्होंने तुमने डेट ले रखा हो, लोन ले रखा हो, लोन पे ब्याज भी देना पड़ेगा, तो रिस्क क्यों ले रहे हो तुम ज़बरदस्ती का? जहाँ जहाँ रिस्क है वो चीज़ को auditor का काम है एक्सेस करना, यानी उसको असेस करना कि हाँ भाई यहाँ कहाँ कहाँ रिस्क है, और उससे क्या होगा, कंपनी क्या करेगी, उसको मिटिगेट करने की कोशिश करेगी, यानी अपना गवर्नेंस ठीक करने की कोशिश करेगी। ठीक है दोस्तों, अगला maintain strong relationship with regulators. Regulators क्या होते हैं दोस्त? रेगुलेटर्स हो गए आपके, इसमें दे रखा है नहीं दे रखा, disclosure more likely to regulator. Regulator हो गया आपकी गवर्नमेंट, कंपनीज एक्ट, जिनके अंदर रह के आप काम करते हो, रेगुलेट करती हैं जो आपके बिजनेस को, आपके बिजनेस की इंडस्ट्री को, आपकी कंपनी को। तो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट तो लग, गवर्नमेंट तो होता ही रेगुलेटर है, गवर्नमेंट के अंदर तो सारी चीज़ें ही आ जाती हैं। कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हो नहीं कर रहे, ठीक है। इनकम टैक्स हो गया, इनकम टैक्स भी तो एक रेगुलेटर हुआ ना, आईटी, इनकम टैक्स भी तो देखता रहता है सारी चीज़ें, आपने टैक्स सही से भरा कि नहीं भरा, <coughs> ठीक है। तो उनका रिलेशनशिप भी स्ट्रांग होता है। तो यानी आपको क्या चीज़ें होगी सारी, अकाउंटेबिलिटी प्रमोट होती है, इंटरेस्ट ऑफ शेयर होल्डर हमारा बढ़ता है, रिप्रेजेंट कर जाता है auditor अगर अपना सही से काम करे। क्राइसिस को मैनेज सही से कर पाओगे आप, रिस्क को ऐसा सही से कर पाओगे, यानी सही से corporate governance आपका बन पाएगा, और रेगुलेटर के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप होगा। जब आपकी बुक सारी auditor सही से काम करेगा, सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही से देखेगा, कंपनी सही से टैक्स भरा ही नहीं भरा, ये सब कुछ auditor सही से बताएगा, तो ऑटोमेटिकली जो गवर्नमेंट की नज़रों में, कंपनीज एक्ट की नज़रों में, आईटी की नज़रों में, इनकम टैक्स अथॉरिटी की नज़रों में आप सही होगे। आप पे स्क्रूटनी का केस ही नहीं करेगी इनकम टैक्स, वो देख लेगी आपकी बुक्स, आपने भाई सही से टैक्स भरा है, इतने लाख की इनकम थी और इस बिजनेस में ना इतनी इनकम होनी चाहिए।
इनके पास ना तरीके होते हैं इनकम टैक्स अथॉरिटी के पास, क्योंकि इनके पास एक्सपीरियंस भी बहुत होता है, बहुत सारी कंपनियों का ये लोग चेक करते हैं, तो इनको मोटा मोटी पता होता है कि आप कहाँ गड़बड़ी कर सकते हो। तो जब ये ऑडिटर की ऑडिट रिपोर्ट देखेंगे तो समझ जाएंगे हाँ यार ऑडिटर ने ना सही से रिपोर्ट अपनी डाली है और उसके हिसाब से सही से कंपनी ने टैक्स भरा है। तो इसकी वजह से क्या होगा दोस्तों, इसकी वजह से आपका corporate governance बढ़िया होगा, ठीक है, इंक्रीज होगा।